नमस्कार दोस्तों, तो चलिए आज हम इस वीडियो के माध्यम से देखते हैं कि हम किस तरह DaVinci Resolve में हमारे रॉ फुटेजेस, मतलब जो रॉ वीडियोस हैं हमारे, उसको हम एडिट कर सकते हैं। तो बिना देरी किए हुए चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। हमें जैसे कि पता है, जब हम ये software DaVinci Resolve 16 को ऑन करते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट ये कट सेक्शन में जाता है। मैं यहाँ पे beginner यूज़र्स को बताना चाहता हूँ जिन्होंने अभी-अभी Davinci Resolve software operate करना चालू किया है। यहाँ पे टोटल सेवन सेक्शंस हैं और ये सेवन जो सेक्शंस हैं जो इसके डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ कर सकते हो रिलेटेड टू आपके वीडियो क्लिप्स के, वो डिफरेंट सेक्शंस को यहाँ पे सेवन आइकन से कैटेगराइज किया गया है। बाय डिफ़ॉल्ट ये कट सेक्शन ओपन होता है जैसे ही हम software को ऑन करते हैं। सो जो पहला सेक्शन है वो मीडिया सेक्शन है। इसके अंदर आप सारी मीडिया जो भी आप इंपोर्ट करते हो वो सारी फाइल्स इसके अंदर आपको मिल जाती है, चाहे वो वीडियो फाइल्स हो या आपकी ऑडियो फाइल्स हो या आप फॉर एग्जांपल कोई इमेजेस इंपोर्ट करते हैं तो वो सारी जो मीडियाज़ हैं आपको इस सेक्शन में दिख जाती हैं। दूसरा सेक्शन आता है कट सेक्शन। ये भी, इसमें भी आपको, ये भी एडिट करने के लिए आपको हेल्प करती है आपके फाइल को, बट आज हम इस सारे टॉपिक्स में, इन सारे सेक्शंस के बारे में नहीं डिस्कस करेंगे एक्सेप्ट वन सेक्शन जो ये एडिट सेक्शन है, जो थर्ड सेक्शन आता है। इसके अंदर हम आज देखेंगे कि हम अपने रॉ फाइल्स को किस तरह एडिट कर सकते हैं। चौथा सेक्शन इसमें आता है, इसमें आप अपने जो भी स्पेशल इफेक्ट्स हैं उन सब चीज़ों को एक्टिविटीज़ कर सकते हैं। ये फ्यूज़न सेक्शन है, इसके अंदर आप सारे अपने related to for example text animate करना है या कोई दूसरी एक्टिविटीज़ करनी है तो ये सारी एक्टिविटीज़ आप फ्यूजन सेक्शन पे कर सकते हैं। जो इसका पांचवा सेक्शन आता है वो कलर सेक्शन है, जो जिसको हम कलर मैनेजमेंट भी कह सकते हैं। इसमें color grading होती है। आप अपने वीडियो वीडियोस को अगर आप कलर्स देना चाहते हैं, इसके अगर आप फॉर एग्जांपल इसके आप और एनहांस करना चाहते हैं इसके कलर्स को, तो वो आप इस कलर, इस टैब को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। And then the six section is your fusion section. इस सेक्शन में आप सारे ऑडियो से रिलेटेड एक्टिविटीज़ करते हैं। और जो लास्ट सेक्शन आता है ये डिलीवरी सेक्शन है। इस सेक्शन में आप अपने फाइल्स को एक्सपोर्ट करते हैं आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो चलिए दोस्तों, हम स्ट्रेट वे चले जाते हैं अपने एडिट सेक्शन में, जिसके बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए हम वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे को अगर अपनी रॉ फुटेजेस को एडिट करना है, उसे हमें इंपोर्ट करना होगा हमारे इस software के अंदर। सो हम कैसे इंपोर्ट करेंगे? इंपोर्ट करने के लिए हमारे पास सबसे आसान ऑप्शन है, हम टॉप में मेनू बार पे जाते हैं। ये जो फाइल दिख रहा है इसको आप क्लिक कीजिए, ड्रॉप डाउन मेनू आ जाएगा। आप यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऑप्शंस दिए गए हैं और आपको सिलेक्ट करना है इंपोर्ट फाइल।
जैसे ही आप इंपोर्ट फाइल के ऊपर कर्सर लेके जाएंगे, आप देखेंगे आपको ऑप्शंस मिलेगा import media, import media from XML और import subtitles. So at this moment हमें क्या करना है, इंपोर्ट मीडिया करना है। जैसे कि मैंने आपको कहा, मीडिया आपका कुछ भी हो सकता है, वो आपका वीडियो हो सकता है, वो आपका इमेज हो सकता है, वो आपका बैकग्राउंड साउंड फाइल हो सकता है, anything. So what I will do, मैंने अभी इंपोर्ट मीडिया को क्लिक किया। मैंने जैसे इंपोर्ट मीडिया को क्लिक किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास ब्राउज़र खुल गया है, जिसके अंदर वो कह रहा है कि ये सारे फाइल्स अवेलेबल है इस फोल्डर के अंदर, अगर आपको सिलेक्ट करना है तो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं क्या करता हूँ, एक ऐसे ही एक मैंने फ़ाइल सेलेक्ट कर लिया है और ये वीडियो फाइल मुझे दिख रहा है, ये डॉट एम ओ वी है, D S six underscore zero three one four. मैंने इसे सेलेक्ट किया एंड मैंने क्लिक कर दिया ओपन पे। जैसे ही मैंने ओपन किया, फर्स्ट टाइम आप कोई भी मीडिया फाइल जब इंपोर्ट करोगे या वो वीडियो फाइल्स होंगी तो आपको ना ये मैसेज दिखाई देगा। इस मैसेज में ये कहा जा रहा है कि दिस क्लिप्स, जो ये जो क्लिप आप इंपोर्ट कर रहे हो, ये इसका फ्रेम रेट डिफरेंट है, आप इसको प्लीज़ इग्नोर कर दीजिए। ये बाय डिफ़ॉल्ट आता है, फर्स्ट टाइम आता है, इसके बाद नहीं आएगा। आप सिंपल सा सेलेक्ट कीजिए, डोंट चेंज इट. आपने जैसे ही ये बटन क्लिक कर दिया, अब आपका फाइल इंपोर्ट हो गया है। जहाँ पे आप पहले देख रहे थे ना लिखा हुआ था कि देयर इज़ नो मीडिया, अब देखिए यहाँ पे जैसे ही मीडिया आ गया, ये वाला एरिया हट गया और यहाँ पे आपको दिखा रहा है कि देखिए जी ये एम ओ वी एक्सटेंशन वाला जो फाइल है, जो वीडियो फाइल है, ये आपका इंपोर्ट हो चुका है। अब अगर मुझे इस फाइल को एडिट करना है तो मुझे क्या करना है, सबसे पहले आप क्या कीजिए, जो भी आपको मीडिया फाइल्स पे काम करना है, अगर आपने अभी तो मैंने एक ही सिलेक्ट किया हुआ है, आपने अगर फॉर एग्जांपल दो मीडिया फाइल सेलेक्ट कर लिया, एक मैंने ये वाली फाइल सेलेक्ट कर ली, दूसरा फाइल फॉर एग्जांपल मैंने आप एनीथिंग, मैंने फॉर एग्जांपल ये ज़ीरो थ्री टू वाला सेलेक्ट कर लिया। सो अब आप देख सकते हैं मेरे पास दो फाइल्स हैं, ठीक है। तो टू स्टार्ट विथ मैंने जो पहला वाला फाइल सेलेक्ट किया था, मैंने ये वाला थ्री वन फोर वाला फाइल सेलेक्ट किया और उसे मुझे डबल क्लिक करना है। मैं जैसे ही डबल क्लिक करूंगा, आप देख सकते हैं जो सेंटर वाला जो बॉक्स था हमारा रेक्टेंगल बॉक्स, वो एक्टिवेट हो गया है। और अब यहाँ पे क्या दिख रहा है, यहाँ पे हमारे को दिख रहा है जो हमने रॉ फुटेज ली थी उस फुटेज का यहाँ पे डिस्प्ले दिख रहा है। अगर मैं इसे प्ले करता हूँ तो, तो आप ये देख सकते हैं ये प्ले हो गया। सो ये वही चीज़ डिस्प्ले कर रही है जो आपने वीडियो में लिया है। अब मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि इसके कुछ पोर्शन जिस इस वीडियो में है उसको मैं अपने मेन जो अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ या जो मैं फाइल्स बनाना चाहता हूँ उसमें मैं ऐड ऑन करना चाहता हूँ। मैं पूरा का पूरा वीडियो में जो भी कंटेंट है मैं उसे यूज़ नहीं करना चाहता हूँ। तो मैं वो कैसे करूँ? सबसे पहले आपको सिलेक्शन करना पड़ेगा। जो आपका रॉ फुटेज है उसमें से फॉर एग्जांपल आप कुछ सेक्शंस सिलेक्ट करके अपने टाइमलाइन पे लेके जाना चाहते हैं, तो वो हम कैसे कर सकते हैं? सबसे पहले आप उस सेक्शन को सिलेक्ट कीजिए जिसको आपको लेना है। सबसे पहले आप सिलेक्ट कीजिए जो सेक्शन आपको लेना है। मैंने डिसाइड किया है कि मुझे इस सेक्शन से यहाँ तक मुझे सिलेक्ट करना है इस फाइल का। वो मैं कैसे करूँगा? आप देख सकते हैं इसके नीचे कुछ बटन्स दिए हुए हैं। इस बटन्स में आप देख सकते हैं ये रिवाइंड का बटन्स हैं, आप ये एंड पे जा सकते हैं, ये रिवाइंड का है, ये स्टॉप का है, ये प्ले का है और ये फॉरवर्ड करने का है, एंड पे जाने का। साथ ही साथ आप यहाँ पे देख सकते हैं जो इसके लास्ट में जो ये दो बटन्स हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट बटन्स हैं। ये है मार्क इन और ये है मार्क आउट। ये दोनों बटन्स के थ्रू, इन दोनों बटन्स के थ्रू आप सिलेक्ट कर सकते हैं आपके रॉ फुटेज से कि आपको कितना कौन सा सेक्शन सिलेक्ट करना है क्लिप के और उसे आपको टाइमलाइन पे लेके जाना है। सो चलिए हम सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे कि मैंने कहा मुझे यहाँ से फाइल को, इस फाइल को सिलेक्ट करना है तो मैं मार्क इन पे क्लिक करूँगा। सो जैसे ही मैंने मार्क इन पे क्लिक किया, आप देख सकते हैं ये जो पीछे वाला जो एरिया है ना वो हाईलाइट नहीं है, अब आगे वाला एरिया हाईलाइट हो गया। इसका मतलब है ये एरिया डीसेलेक्ट हो गया। अब मैंने कहा मुझे यहाँ तक सिलेक्ट करना है इस फाइल को, मुझे इससे आगे जो ये फाइल है मुझे इसको सिलेक्ट नहीं करना है। तो मैं क्या करूँ, मैं मार्क आउट को सिलेक्ट करूँगा। सो आप अभी देख सकते हैं ये पूरे क्लिप के अंदर जो रॉ फुटेज है इसके अंदर ये एरिया हाईलाइट हो गया है। इसका मतलब ये कह रहा है कि अब आप इस एरिया को अपने रॉ फुटेज से टाइमलाइन पे लेके जा सकते हो। सो इसका टाइमलाइन कहाँ होता है पहले मैं आपको ये एक बार बता दूं। जो इस स्क्रीन के अंदर आप देख रहे हैं, मैंने जो बोला था ना, जो बड़ा वाला जो रेक्टेंगल एरिया है ये software का टाइमलाइन है। अब मुझे इस रॉ फुटेज को अपने टाइमलाइन पे लेके आना है। सो टाइमलाइन पे लाने के लिए मेरे पास एक ऑप्शन है, सिंपल ऑप्शन। मैंने इसे पकड़ लिया और सीधा ड्रैग कर दिया। जैसे ही मैंने इसको ड्रैग कर दिया, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक्टिवेट हो गया, ये वाला सेक्शन। अब तक ये इनएक्टिव था और अब ये देख सकते हैं ये दिखा रहा है मुझे कि भाई साहब आपने सिलेक्ट कर लिया है अपने रॉ फुटेज से टाइम टाइमलाइन पे आप कंटेंट को लेके आए, आप इसे प्लेस कीजिए। और जैसे ही मैंने इसे छोड़ दिया ये इसके अंदर प्लेस हो गया। ऊपर की जो आप ये वाले देख रहे हैं ये टाइम है, फाइन, सेकंड्स में दे रहा है कि आप कितने सेकंड्स में आपका ये प्लेस हुआ है। अगर मैं अपना जो ये हेड है, हेड को अगर मैं यहाँ पे लेके जाऊँगा तो ये दिखा रहा है कि आपके 3.3 सेकेंड्स एंड then 3.16 seconds में आपने अपना ये वाला कंटेंट रखा हुआ है। बट मुझे ज़ीरो से चालू करना है तो मैं क्या करूँ, मुझे इसको फिर से पकड़ना है, सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट करके एंड पे लेके जाना है। जैसे ही मैंने एंड पे लेके गया, अगर मैं अभी अपना हेड फिर से लेके जाऊँ ज़ीरो सेकेंड्स में, देखिए ये यहाँ से स्टार्ट हुआ है। साथ ही साथ आप कह सकते हैं कि ठीक है, मैंने यहाँ पे सिलेक्ट करके लेके आया हूँ, ये दो चीज़ें क्या है, अब हम एक बार ये समझ लेते हैं। एक आपको ब्लू स्ट्रिप दिख रहा है, जो ये ब्लू स्ट्रिप है ये वीडियो है, एंड then जो ग्रीन स्ट्रिप है ये ऑडियो है। कभी भी हम जब वीडियो करते हैं, हमें सबको पता है उसके अंदर दो चीज़ें होती हैं, एक पिक्चर्स होती हैं और एक होती हैं हमारे पास ऑडियो। पिक्चर्स कौन सी होती है, जैसे कि हम डिसाइड करते हैं वीडियो लेते वक्त ही कि 24 फ्रेम्स होंगी, 30 फ्रेम्स होगा या 60 फ्रेम्स होंगे। सो उसी हिसाब से ये इमेजेस को, इमेजेस वाला लेयर है। हम अगर, आप अगर फ़ोटोशॉप्स यूज़ करते हो या कोई दूसरा software यूज़ करते हो, हम लेयर्स की बात करते हैं, सेम यहाँ पे भी लेयर्स में आप काम कर सकते हैं और एक के ऊपर एक लेयर भी रख सकते हैं और आप मल्टीपल लेयर्स, मैं वो भी आपसे डिस्कस करूँगा इस वीडियो के जैसे ही हम आगे जाएंगे। सो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि ये क्या है। सो यहाँ पे डिनोट हो गया है कि ये जी, ये जो ब्लू कलर का जो है ये आपका इमेज लेयर है, इसके अंदर आपके फुटेज है, और ये जो नेक्स्ट वाला लेयर है ना, ये लेयर आपका ऑडियो लेयर है। सो अब हमने दोनों चीज़ों को सेपरेट कर लिया। अब हम अपनी ज़रूरत के हिसाब से जहाँ पे हमारे को ऑडियो चाहिए हम ऑडियो इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर नहीं चाहिए तो हम उसे डिलीट भी कर सकते हैं। चलिए, ये तो सबसे आसान सा हो गया, आपने ड्रैग एंड ड्रॉप कर लिया। अब कभी हमारे को ये भी रिक्वायरमेंट हो सकती है कि मुझे तो सिर्फ जी ये जो मैंने सिलेक्ट किया हुआ है ना, इसमें से मुझे सिर्फ और सिर्फ जो इसका फुटेज वाला जो है ना, इमेज वाला जो सेक्शन है, जो लेयर है, मुझे वही सिलेक्ट करना है और मुझे इसमें से जो वीडियो में से ऑडियो नहीं चाहिए। तो मुझे, मैं क्या कर सकता हूँ, मैं सिंपल सा क्या करूँगा, अपना कर्सर लेके जाऊँगा इसके स्क्रीन के ऊपर। सो ऑटोमेटिकली आप देख सकते हैं यहाँ पे दो चीज़ें हाईलाइट हो गई हैं। एक आपको इमेज टाइप की दिखा रही है जो फिल्म की एक देखिए आइकन दिख रहा है, और दूसरा आइकन एक ऐसे वेव वाला दिख रहा है। सो जैसे कि मैंने कहा, मुझे तो जी अभी सिर्फ इमेज जो इसका जो लेयर है, जो फुटेज वाला लेयर है, वही सिलेक्ट करना है और मुझे ऑडियो नहीं चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, मैं सिर्फ और सिर्फ इस आइकन को सिलेक्ट करूँगा, अपना कर्सर लेके जाऊँगा और मैं मेरा कर्सर से मैं इस फुटेज वाले एरिया में सिलेक्ट करूँगा और इसको मैं ड्रैग कर दूँगा अपने टाइमलाइन पे। देखिए अभी सिर्फ ब्लू आया है।
आप देख रहे हैं ऑडियो आया ही नहीं इसके साथ। सो, अभी हम नेक्स्ट क्या कर सकते हैं, अब मैं कहता हूँ जी मुझे तो सिर्फ इसमें से ऑडियो लेना है। सो मैं कैसे लूँ, मैं क्या करता हूँ, मैं इस वेव वाले फॉर्म आइकन में जाता हूँ, इसको सिलेक्ट करता हूँ और ड्रैग करके लेके आता हूँ। अब मैंने इसको यहाँ पे रख दिया। सो अब देखिए मैंने अलग-अलग, मैंने यहाँ पे ऑडियो अलग से सिलेक्ट कर लिया, मैंने यहाँ पे इसके वीडियोस को अलग से सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों चीज़ें सिलेक्ट है एक ही साथ। मतलब जब हम टाइमलाइन इसका चलेगा, ऑडियो और वीडियो इसका एक साथ चलने वाला है। यहाँ पे ऑडियो अलग से चलेगा और यहाँ पे वीडियो अलग से चलेगा। सो ये तो मैंने आपको ये दिखा दिया कि हमने अपने फुटेज से किस तरीके से हमारे को टाइमलाइन पे अपना कंटेंट लेके आना है। चलिए अब हम क्या करते हैं, हम इसे डिलीट कर देते हैं। तो चलिए मैंने ये दोनों को डिलीट कर दिया। अब मैं ये कहता हूँ कि मुझे एक दूसरे वीडियो से भी आ, कंटेंट लेना है या मुझे इसी वीडियो से आगे जाके दूसरे और एक क्लिप्स लेना है, आप वो भी ले सकते हो। मैं आपको दिखा रहा हूँ। आपने क्या किया, अभी आपने फिर इसे प्ले कर दिया। अब मैंने कहा कि मुझे ये वाला क्लिप भी लेना है। सो what I will do, मैंने इसे सिलेक्ट किया कि भाई मुझे यहाँ से, फिर से मैंने क्या किया, मार्क इन किया। जैसे मैंने मार्क इन किया, देखिए जो पहले का सिलेक्शन था वो गायब हो गया। अब मैंने जहाँ पे मार्क इन किया है वहाँ पे आया है। यहाँ से लेके
ठीक है।
मैंने स्टॉप किया, मुझे यहाँ तक लेना है तो मैंने मार्क आउट कर दिया। अब फिर से ये सिलेक्ट हो गया। अब मैं फिर से इसको पूरा दोनों ऑडियो और वीडियो दोनों को एक साथ लेके आना चाहता हूँ तो लेके आ सकता हूँ, और अगर मुझे सिर्फ और सिर्फ इसको लेके आना है आ, वीडियो को, तो मैं इसको भी लेके आ सकता हूँ। तो मैंने इसको सिलेक्ट किया एंड देखिए ये अब ये टाइमलाइन पे आ गया। मैं इसे प्ले करके देखता हूँ। अब आप देख सकते हैं एक चीज़ को हमने नोटिस हमारे को यहाँ पे भी करना है कि इसके लेफ्ट हैंड साइड पे भी ना एक दूसरा एक विंडो खुल गया है। आप कहेंगे कि अरे यार ये दो दो विंडोज़ कौन से हैं, कंफ्यूज मत हो जाइए। जो आपके लेफ्ट हैंड साइड में जो ये विंडो है, ये विंडो आपके रॉ फुटेज को दिखा रहा है और ये जो विंडो है यहाँ पे आपके टाइमलाइन के कंटेंट को दिखा रहा है। यहाँ पे वहीं तक वीडियोस दिखेंगे, डिस्प्ले दिखेंगे चीज़ें जो आपके टाइमलाइन पे है, और यहाँ पे जो, जो भी आपने रॉ फुटेज को सिलेक्ट किया हुआ है वो दिखेगा। तो यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होइएगा। यहाँ पे दो विंडोज़ खुल गई हैं, जिस विंडोज़ से आपको कोई कंटेंट को लेके आना है तो आपको लेफ्ट हैंड साइड वाले विंडो से लेके आना है। यहाँ पे सिर्फ डिस्प्ले के लिए आप टाइमलाइन पे देख सकते हैं क्या-क्या चल रहा है। तो ये तो रहा हम किस तरीके से टाइमलाइन पे अपने फुटेजेस को लेके आ सकते हैं। अब हम ये कहते हैं कि अगर मुझे इस टाइमलाइन पे इस क्लिप के कैरेक्टरिस्टिक्स को चेंज करना है तो हम कैसे कर सकते हैं, या हमारे को इसे फॉर एग्जांपल थोड़ा जूम करना है या थोड़ा टिल्ट करना है, तो या इसकी ओपेसिटी को कम या ज़्यादा करना है, तो हम क्या इससे कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले अगर हमारे को जो भी क्लिप्स में, चाहे वो ऑडियो वीडियो क्लिप्स हो या चाहे वो सिंपल सा आपका इमेज हो या ऑडियो क्लिप हो, हमारे को क्या करना है, उसे पहले सिलेक्ट करना है। फॉर एग्जांपल मुझे इसके ऊपर काम करना है, जो फर्स्ट वाला क्लिप हमने इंपोर्ट यहाँ पे टाइमलाइन पे डाला था। व्हाट आई विल डू, मैं मेरा कर्सर मैं लेके जाऊँगा एंड मैंने लेके जाके इसको क्लिक करना है, सिलेक्ट करना है क्लिप को। मैंने जैसे ही सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद मैंने आपको बोला था ये इंस्पेक्टर सेक्शन है, इंस्पेक्टर है, मेटा टैग्स है, मिक्सर है। तो सबसे पहले मैंने इंस्पेक्टर के ऊपर इस आइकन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही मैंने इंस्पेक्टर के आइकन के ऊपर क्लिक किया, ये जो यहाँ पे जो आपका डिस्प्ले दिखा रहा था ना टाइमलाइन वाला, वो शिफ्ट होके सेंटर में आ गया और जो यहाँ के जो रॉ फुटेज का जो डिस्प्ले था वो गायब हो गया। तो अभी हम सबसे पहले देखते हैं कि यहाँ पे क्या-क्या दिखा रहे हैं। यहाँ पे देखिए इंस्पेक्टर में दो टैब्स खुल गई हैं, एक वीडियो से रिलेटेड टैब खुल गई है और एक ये ऑडियो से रिलेटेड टैब खुल गई है। ये जो ऑडियो से रिलेटेड टैब खुली है, ये आपकी जो नीचे ये ग्रीन वाला जो आपका दिख रहा है ना क्लिप के जो कंटेंट है, ये इसके लिए है। और वीडियो के लिए अगर कुछ वर्कआउट करना है तो आपको इस टैब के अंदर एक्टिविटीज़ करनी पड़ेंगी। इसके अंदर आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, जैसे ओपेसिटी को आपको कम करना है, ज़्यादा करना है, अगर आपको इमेज को बड़ा करना है, जूम करना है, छोटा करना है। फॉर एग्जांपल आपके ओपेसिटी जैसे मैंने कहा, आपको अगर कम करना है या ज़्यादा करना है, वो सारी चीज़ें एक्टिविटीज़ कर सकते हैं। पोजीशनिंग करनी है आपको, भाई इसको थोड़ा ऊपर लेके जाना है क्लिप को, उसको साइड पे लेके जाना है, पोजीशन एक्स एंड वाई के हिसाब से चलता है। आपको अगर आप डायरेक्टली न्यूमेरिक भी डाल सकते हैं या अपना कर्सर को आप रखिए, जैसे आपका आप कर्सर को आप इस बॉक्स के ऊपर रखेंगे, ये आपको इसे एरो दिखाएगा, जिससे कि आप अगर राइट पे लेके जाते हैं तो ये एक राइट में आपकी इमेज फुटेज शिफ्ट करेगी, लेफ़्ट पे लेके जाएंगे तो लेफ़्ट में शिफ्ट करेंगी। उसी हिसाब से अगर रोटेट करना है आपको आपका क्लिप्स को, तो आप इस तरीके से कर सकते हैं क्लिप्स को रोटेट। सो, अगर आपको इसका पिच करना है, क्रॉप करना है, डायनामिक जूम देना है, स्टेबलाइज करना है, n numbers of options are there. आपको पता ही होगा DaVinci Resolve एक बहुत ही बड़ा प्रोफेशनल software है, वीडियो software है, जिससे आप बहुत कुछ कर सकते हैं। सो, अगर आपने कोई चीज़ गलती से कर दी है और आपको इसको फिर से अपने पोजीशन में लाना है, या तो आप यहाँ पे इसके वैल्यूज़ डाल दीजिए फिर से, अदरवाइज़ यहाँ पे जो ये राउंड वाला एरो देख रहे हैं ना, आप इसे क्लिक कीजिए, ये ऑटोमेटिकली अपने डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ में आ जाएंगी। फाइन। सो ये डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ में जब आ गई, सो ये आपके फिर अगेन सेम हो गया। फॉर एग्जांपल अभी मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं थोड़ा सा इसे जूम करना चाहता हूँ। व्हाट आई विल डू, मैंने इसे जूम कर दिया।
देखिए अब ऑडियो की बात करते हैं। ऑडियो में आइए, अगर मैं अभी इसे प्ले करता हूँ,
ওই দিকটা ফেলবে হ্যাঁ।
आपको साउंड सुनाई दे रहा है, आपको साउंड सुनाई दे रहा है। अब मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं इसे म्यूट करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, इस वॉल्यूम को 100% म्यूट कर दिया। अब अगर मैं इसे प्ले करता हूँ तो आपको साउंड नहीं सुनाई देगा। उसी हिसाब से आप इसको पैन करना चाहते हैं कर सकते हैं। इक्वलाइज़र है, आप क्लिप के अगर इक्वलाइज़ वॉल्यूम को इक्वलाइज़ करना चाहते हैं, बैंडविड्थ उसके साउंड्स को कम ज़्यादा करना चाहते हैं, तो एन नंबर्स ऑफ ऑप्शंस यहाँ पे भी दिए हुए हैं रिलेटेड टू ऑडियो। आप यहाँ से इसके एक्टिविटीज़ को कर सकते हैं। अब हम समझ चुके हैं कि हम अपने वीडियो से किस तरह एक्टिविटी कर सकते हैं। अब हम ये कहते हैं कि चलिए जी, हमारे को ना इसके ऊपर हमारा एक लोगो भी लगाना है या हमारे को एक इमेज डालनी है, तो हम वो कैसे करेंगे। तो चलिए दोस्तों, अब हम ये देखते हैं कि हम इसके ऊपर लोगो किस तरह प्लेस कर सकते हैं। मतलब कोई भी इमेज हम अगर इसके ऊपर, इस फुटेज के ऊपर प्लेस करना चाहते हैं तो हम वो कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले जैसे कि हमने कंट्रोल आई, इसका शॉर्टकट होता है अगर आपको इंपोर्ट करना है कोई भी फाइल, अदरवाइज़ आप फाइल में जाके डायरेक्टली, जैसे मैंने आपको इनिशियली दिखाया था, फाइल जाके आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं ये कहता हूँ कि भाई मुझे ये जो अपना लोगो है ना photo world pro का, इसे सिलेक्ट करना है, इसको मुझे लेके आना है इस फाइल के ऊपर। सो मैं कैसे करूँगा, मैंने इसे सिलेक्ट किया and then I press open. देखिए यहाँ पे ये इमेज आ गया है जो आप मीडिया वाली फाइल देख रहे थे ना, मीडिया वाली सेक्शन पे यहाँ पे आ गई है। अगर मैं इसे अब डबल क्लिक करता हूँ तो अगेन आप देख सकते हैं ये अब इमेज दिखा रहा है। अब यहाँ पे फिर से ये टाइमलाइन वाला एरिया आ गया है आपके राइट हैंड साइड पे, और मिडिल पे ये इमेज दिखा रही है। सो अब जैसे कि मैंने आपको कहा ये software लेयर में काम करती है। अगर मुझे इसको इस वीडियो के ऊपर रखना है, यहाँ पे रखना है, तो मैं क्या करूँगा, मैं इस इमेज को सिलेक्ट करता हूँ और सिलेक्ट करके लेयर के हिसाब से इसके ऊपर प्लेस कर देता हूँ। देखिए मैंने जैसे ही प्लेस कर दिया, अब टाइमलाइन पे ये पूरा ब्लैंक दिखा रहा है। बाय डिफ़ॉल्ट ये पूरा एरिया को ले लेता है स्क्रीन में। अगर अभी आप प्ले करेंगे तो क्या होगा, एक बार आप देखिए। अगर आप अभी आप देख रहे हैं आपका ये वीडियो चल रहा है, जैसे ही ये आपका इमेज आ गया वो पूरा एरिया ब्लैंक हो गया, पीछे आपकी वीडियो चल रही है बट बाकी आपको लेकिन दिख नहीं रहा। तो व्हाट शुड आई डू, अगर मुझे इस इमेज को यहाँ पे लोकेट करना है और साथ में मुझे पीछे का भी वीडियो दिखाना है तो मुझे क्या करना है, मुझे इसे फिर से सिलेक्ट करना है, इंस्पेक्टर टैब में क्लिक करना है। जैसे ही मैंने इंस्पेक्टर टैब में क्लिक किया, आप देखिए यहाँ पे जो इसके कैरेक्टरिस्टिक्स है ना इस इमेज के, ये दिखा रही है। तो यहाँ पे दिखा रहा है जूम हंड्रेड परसेंट, वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो मतलब हंड्रेड परसेंट है। मुझे ना इसको छोटा करना है। जैसे ही मैंने इसे छोटा किया, देखिए इमीडिएटली जो पीछे इसका जो नीचे जो लेयर था ना वीडियो का, वो दिखने लग गया। और ये जो आपका लोगो जो भी हमने इमेज इसके ऊपर प्लेस किया है वो छोटा होने लगा। अब मैं इसका साइज़ डिफाइन कर सकता हूँ, भाई मुझे कितना बड़ा रखना है, मुझे कितना छोटा रखना है। मैंने फॉर एग्जांपल इसको 2.4 में रखा है और इसको मैं पोजीशन राइट करना चाहता हूँ, इस लोकेशन में लाना चाहता हूँ। सो मैं पोजीशन के हिसाब से देखिए पोजीशन को मैं चेंज कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे पोजीशन में गया, बीच पे रखा और मैंने एरो से इसको राइट हैंड साइड पे खींच रहा हूँ। अगर मुझे ऊपर लेके जाना है तो मैं वाई में जा रहा हूँ, मैं जाके इसको कॉर्नर पे रख रहा हूँ। इसकी मुझे ओपेसिटी को कम करनी है तो ये जो ओपेसिटी वाला ऑप्शन है मैंने इससे कम कर देना है। अब जब मैं इस वीडियो को चलाऊँगा फिर से, आप देखिए अब क्या होता है। अब मैंने इस वीडियो को चलाया, सो इसमें क्या आया देखिए, ये लोगो आ रही है और ये निकल भी जा रही है। अब मैं चाहता हूँ कि पूरे पूरा जब तक पूरे मूवी चले ये लोगो ना यहाँ पे कांस्टेंट दिखे, तो उसके लिए मुझे क्या करना है, सबसे पहले मुझे इसे ज़ीरो से स्टार्ट करना है। तो मैंने इसे सिलेक्ट किया और सिलेक्ट करके ड्रैग करके ज़ीरो जहाँ से हमारा टाइमलाइन चालू हो रहा है मैंने वहाँ पे प्लेस किया। ये दिख तो रहा है यहाँ पे, लेकिन ये यहीं पे ख़त्म हो रहा है। तो मुझे इसको बढ़ाना कैसे है, इसको कम कम कैसे करना है, अब मैं आपको ये बता देता हूँ। बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप कभी भी कोई भी इमेज को अगर आप सिलेक्ट करते हैं, फाइन, तो ये जब आपका इमेज आप टाइमलाइन पे सिलेक्ट करते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप देखेंगे तो ये फाइव सेकेंड का आता है। मतलब कोई भी इमेज आप लेके आते हैं ना टाइमलाइन के ऊपर, तो ये फाइव सेकेंड का आपका उसका ड्यूरेशन होता है टाइमलाइन के ऊपर। उसको अगर मुझे कम करना है, ज़्यादा करना है, उसके दो तरीके हो सकते हैं। एक तो आप उसके एंड पे चले जाइए अपना कर्सर को लेके, जैसे ही आप अपने कर्सर को एंड पे लेके जाते हैं ना, ये देखिए ये कर्सर ना कन्वर्ट हो रहा है और ये दिखा रहा है कि आप इसको कम भी कर सकते हैं और आप इसको बड़ा भी कर सकते हैं। सो मैंने क्या किया, मैंने इसे क्लिक पकड़ लिया, होल्ड कर लिया और मैंने इसे खींच दिया। खींचने के बाद देखिए ये अभी आ गया है पूरे वीडियो में, आप कहीं पे भी देखेंगे तो ये पूरे वीडियो में आपको दिखेगा। दूसरा तरीका क्या हो सकता है मैं आपको बताता हूँ। मैंने कंट्रोल सेट कर दिया। कभी-कभी आपको स्पेसिफिकली कोई पर्टिकुलर पोजीशन में ही आपको तक चाहिए होगा, तो what what I have to do, just click कीजिए आपके माउस के राइट में, एंड जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके पास ये सारे ऑप्शंस आ जाते हैं। इस ऑप्शंस में आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पे एक ड्यूरेशन वाला ऑप्शन आता है, इसका नाम है change clip duration. Control D भी कर सकते हो और चेंज क्लिप ड्यूरेशन को भी क्लिक कर सकते हो। अब जैसे ही क्लिक करते हो बाय डिफ़ॉल्ट वो दिखाता है कि भाई ये फाइव सेकंड का है, और अगर आपको इसको चेंज करना है, फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ नहीं जी ये तो मुझे फिफ्टीन सेकंड्स तक चाहिए, मैंने इसे चेंज कर दिया and I say change it. So देखिए ये फिफ्टीन सेकेंड्स तक ही आ गया।
फाइन, ये अभी हमारे मेन जो इसके पीछे के क्लिप्स है उससे भी आगे चला गया। तो ये मैंने जस्ट आपको सिंपली ये दिखाया कि आप किस तरीके से आपके आ, क्लिप्स को बढ़ाकर कम कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं आप इस टेक्निक के थ्रू। दूसरी चीज़ है, सेम चीज़ आप ये कह सकते हैं कि भाई मैंने अगर मुझे अपने क्लिप में चेंजेस करनी है इसी तरीके से टाइम मैंने इतना तो सिलेक्ट कर लिया था लेकिन अब मुझे ज़्यादा करना है, तो मैं क्या करूँ, सेम टेक्निक आप इसमें भी इस्तेमाल कीजिए। आप इसको भी कोई भी आ, वीडियो क्लिप्स को भी बड़ा या छोटा कर सकते हैं आपके इसी कर्सर के थ्रू। बट डिपेंड करेगा कि आपका वीडियो क्लिप उतना ही बड़ा होगा जितना मैक्सिमम आपके वीडियो क्लिप में है। फॉर एग्जांपल आपका वीडियो क्लिप एक मिनट का है, सो ये आप खींच के एक मिनट तक ही लेके जा सकते हैं क्योंकि इसके बाद आपके पास क्लिप नहीं है। सो ऑब्वियसली आप एक मिनट से ज़्यादा नहीं कर सकते। बट रिलेटेड टू इमेज वैसा कुछ भी नहीं है क्योंकि इमेज एक, एक ही सिंगल इमेज है, आप इसको एक मिनट भी लेके जा सकते हैं, दस मिनट भी लेके जा सकते हैं, डिपेंड है कि आपकी कितनी रिक्वायरमेंट है। सो ये हो गई हमारी इमेजेस। अब अगर फॉर एग्जांपल हम चाहते हैं कि हमारे को कोई ऑडियो ऑडियो इंपोर्ट करना है, ऑडियो टाइमलाइन पे रखना है, तो वो भी हम कर सकते हैं। हाँ, मैं शायद स्किप कर गया, मुझे आपको ये भी बताना है कि इमेज जो भी आप टाइमलाइन पे रखेंगे वो वीडियो लेयर के ऊपर रहेगा, वी के ऊपर रहेगा, और ऑडियो का रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज़ रहेगी वो ए, ये ऑडियो वाले लेयर्स में रहेंगे जो ए से डिनोट होता है और इसका कलर ग्रीन होता है। तो दोस्तों चलिए अभी हम इंपोर्ट कर लेते हैं एक ऑडियो फाइल। अभी फिर से मैंने कंट्रोल आई क्लिक किया, या चलिए हम ऐसे करते हैं, फाइल पे जाते हैं, इंपोर्ट, इंपोर्ट फाइल क्लिक कर लिया। मैंने इसलिए किया कि शायद हमारे को एक बार रिव्यू हो जाएगा फिर से, या ऐसा ना हो कि शॉर्टकट्स हम कौन सा यूज़ कर रहे हैं, हम कंफ्यूज हो जाएं। तो देखिए इस फोल्डर के अंदर मुझे कुछ ऑडियो फाइल्स दिख रहे हैं, एम पी थ्री फाइल्स दिख रहे हैं। मैं रैंडमली मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ, वे आउट वेस्ट एक फाइल है, आई डोंट नो इसमें आ, क्या है। जैसे ही मैंने क्लिक किया, अगेन देखिए जो हमारा रॉ फुटेज वाला एरिया, वहाँ पे उसने वेव फॉर्म पे हमारे को ये दिखा दिया कि इस फाइल के अंदर क्या है। चलिए एक बार प्ले करके देखते हैं। फाइन, सो इससे हमारे को समझ में आ रही है कि इसके अंदर क्या है। तो सेम तरीके से हमें अगर सिलेक्ट करना है तो same mark in and mark out के थ्रू आप सिलेक्ट करके, आप मीडिया को सिलेक्ट करके ड्रैग करके अपने टाइमलाइन के ऊपर लेके आ सकते हैं। अब क्या, जैसे ही मैंने आपको ये कहा कि ये ऑडियो है, ये देखिए ये जो वीडियो वाले एरिया में है ना, ये नहीं प्लेस होएगा, ये आपके ये ऑडियो वाले लेयर पे ही जाके प्लेस होगा। अगर आपने लेयर वन पे ही, ए वन पे ही रखना है तो आप रख दीजिए इसके नीचे, और अगर आपको लगता है कि नहीं दूसरा लेयर बनाना है तो एक बार और थोड़ा सा ड्रैग कीजिए तो एक ऑटोमेटिकली वो अपना लेयर क्रिएट करके देगा जहाँ पे आप इसे प्लेस कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये बेसिक हमारी एक आइडिया हमें लग चुका है कि हम अपने टाइमलाइन के ऊपर किस तरह वर्कआउट कर सकते हैं। इसके ऊपर मैं आपको एक थोड़ी बहुत और आइडिया देना चाहता हूँ कि यहाँ पे देखेंगे कि कुछ आपको और भी आइकन्स दिख रहे हैं, बटन्स दिख रहे हैं। तो इस ये सारे ये टूल्स हैं, इन टूल्स को भी आप अपने टाइमलाइन के ऊपर जब काम करते हैं तब इनसे काम ले सकते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं आपको इसमें से इम्पोर्टेंट दो या टूल्स, दो या तीन टूल्स के बारे में अभी बता देता हूँ और बाकी टूल्स आप खुद एक्सप्लोर कर सकते हैं। ये वीडियो बहुत ही लंबा होता जा रहा है और मैं चाहता हूँ कि जल्दी से जल्दी आपको मैक्सिमम टू मैक्सिमम चीज़ें समझ में आए। सो देखिए, जो इसमें से जो सबसे इम्पोर्टेंट टूल्स हैं ना, तो ये टूल्स में से ये जो ब्लेड वाला टूल है, it's a very important tool. इससे आप ना टाइमलाइन के ऊपर जाके कहीं पे भी आपको कट करना है, जिस चीज़ को आपको डिलीट करना है, जिसको निकालना है टाइमलाइन से, वो चीज़ें आप कर सकते हैं। जैसे ही देखिए मैंने अपना ब्लेड जैसे लेके जा रहा हूँ ना ऊपर, यह ये दिखा रहा है कि आपका कहाँ पे सीन स्क्रीन पे दिखा रहा है आपके इस वाले एरिया पे कि कौन सी चीज़ को आप कट करने जा रहे हो। मैंने कहा कि जी नहीं जी भाई, मेरे को यहाँ से यहाँ तक इसे कट करना है। तो मैंने एक बार इधर क्लिक किया और एक बार इधर क्लिक किया, ये देखिए वो हाईलाइट हो गया, ये एक बॉक्स और आ गया है। अब मैं, मुझे क्या करना है, मुझे ये एरो सेलेक्ट करना है, जिसमें मैंने एरो सेलेक्ट के बाद ये सिलेक्शन टूल आ गया। Then I select it and I say back slash. जैसे मैंने बैक कर दिया ये डिलीट हो गया, लेकिन इसके और इसके बीच के जो गैप है वो मेंटेन है क्योंकि मैंने बैक स्लैश से इसको डिलीट किया हुआ है। मैं अब कंट्रोल जेड कर देता हूँ और अब मैं चाहता हूँ कि मैं ये जो है ना, ये एरिया ये ऑटोमेटिकली इसके स्किन के पीछे आ जाए और ये डिलीट हो जाए। तो मैं, मैं क्या करूँगा, इस वक्त मुझे क्या करना है, डिलीट का बटन दबाना है। अगर मैं डिलीट ऑफ डिलीट दबाता हूँ तो ये पीछे वाले क्लिप्स ना ये आगे आ जाएंगे ऑटोमेटिकली, और अगर आप बैक दबाएंगे तो जो पीछे वाले क्लिप्स हैं ना अपने जगह रहेंगे। मैं ये बार-बार इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि जब आपकी टाइमलाइन बड़ी हो जाती है, लंबी हो जाती है, तो बहुत बार ऐसे गलतियाँ हो सकती है आपसे कि आपने गलती से डिलीट बटन दबा दिया और आप चाहते थे कि नहीं वो जो पीछे वाले क्लिप्स है वो आगे शिफ्ट हो क्योंकि ऑडियो के साथ सिंक्रोनाइज है, तो वो दिक्कत हो सकती है। तो ऑडियो जब भी आप डिलीट करें, जब भी आप टाइमलाइन से कोई क्लिप्स को निकालें तो ये ज़रूर ख्याल कर रहे हैं आपको ब्लैक बैक स्लैश यूज़ करना है या डिलीट यूज़ करना है। सो दोस्तों, अगर आप अभी देखते हैं, अगर मैं अभी इस वीडियो को चलाता हूँ, प्ले करता हूँ, सो ये आप देख सकते हैं अभी ये एक फ़ाइल बन चुकी है और इसको अगर हमें अभी एक्सपोर्ट करना है और इसको, इस वीडियो को हमारे को लेके जाना है दूसरे क्या कहते हैं अपने कंप्यूटर में, सो हम क्या करेंगे, हम अभी जाएंगे लास्ट वाला जो आइकन है, डिलीवरी वाला आइकन, इसमें हम क्लिक करेंगे और अपने हिसाब से फ़ाइल की सेटिंग करेंगे जो जो आपकी रिक्वायरमेंट है। फॉर एग्जांपल आप इसे यूट्यूब में अपलोड करना चाहते हैं तो यूट्यूब में, यूट्यूब के सब पैरामीटर्स है उसको सिलेक्ट कीजिए और सिलेक्ट करके ऐड टू रेंडर क्यूज़ में लगाइए एंड स्टार्ट रेंडर कीजिए, ये आपका फाइल का फाइल बन जाएगा। सो, दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से ये बेसिक इन्फॉर्मेशंस मिल चुकी होंगी कि हम किस तरह DaVinci Resolve में एडिट कर सकते हैं अपने वीडियोस को, रॉ फुटेजेस को। सो, उम्मीद करता हूँ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप ज़रूर इसे लाइक और शेयर करेंगे और प्लीज़ हमारी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मैं इस तरीके के videos related to DaVinci Resolve और भी लेता हुआ आऊँगा नेक्स्ट कुछ ही दिनों में। Thank you very much.